दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे vibhajyata ka Niyam। कोई भी संख्या किसी संख्या से कब, क्यों और कैसे कटती है। Vibhajyata ka Niyam जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। बड़े-बड़े सवालों को ट्रिक से सॉल्व करने के लिए पता रहना चाहिए कि वो संख्या कब किससे कटेगी और कितनी बार कटेगी। तो पहले तो एक से लेकर ग्यारह, तेरह, सैंतीस, एक हज़ार एक ऐसे नियमों को मैंने अलग-अलग करके बताया है। यहाँ पर आपको एक नोट के रूप में दिख रहा होगा, एक से लेकर दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस तक संख्याओं, अलग-अलग संख्याओं से कटने का नियम दिया गया है। जिनको पता होगा वीडियो को रिवाइज के रूप में देखेंगे, रिवीजन के रूप में, या फिर वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं या फिर वो वीडियो को देखें। नए लोग इसको ध्यान से देखें, इस वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लें और अपने फोल्डर में सेव कर लें। अन्य भविष्य में ये वीडियो आपको काम आएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि दो से भाज्य होगी कोई संख्या, क्या होगी? नंबर एक देखिए, यहाँ पर इसको दिया है, यदि उसके इकाई का अंक दो, चार, आठ, छः में से कोई एक हो तो वो संख्या दो से कटेगी। जैसा कि सामने आपको दिख रहा है, दो सौ दस, दो सौ बयालीस, पाँच सौ चौबीस, सात सौ छाछठ, पाँच सौ अंठानवे में क्रमशः इकाई का अंक जीरो, दो, चार, छः, आठ है। अब है तीन से vibhajyata ka Niyam क्या है। ये संख्या कहती है कि यदि इसके अंक का योग तीन से भाज्य हो, नंबर दो वाला लाइन पढ़िए, अगर संख्या कोई दी है और वो संख्या का योग कर दीजिए अंकों का, अगर वो योग तीन से भाज्य होगी तो पूरी संख्या भी तीन से भाज्य होगी। जैसा कि हमको दो सौ सोलह दिख रहा है, दो सौ सोलह जाहिर सी बात है तीन से कटेगा, क्योंकि दो में एक जोड़ेंगे तीन होगा, तीन में छः जोड़ेंगे, जो टोटल अंकों का योग नौ हो रहा है इसके, इसका मतलब पूरी संख्या जो है टोटली तीन से कट जाएगी, क्योंकि नौ तीन से कटता है। उदाहरण आगे वाला तीन सौ अट्ठारह देखेंगे, तीन और एक चार होता है और चार में आठ जोड़ने पर बारह होता है। बारह एक ऐसी संख्या है जो तीन से चार बार में कटती है, इसका मतलब तीन सौ अट्ठारह भी तीन से कटेगा। काट के देखिए एक बार, तीन से तीन से तीन में भाग देंगे, तीन एकम तीन होगा और तीन छक अट्ठारह होगा। अच्छा, अब बताइए कट जा रहा है, बीच में जीरो लगा देंगे।
एक सौ छः यानी कि कट जाएगा। अब चलेंगे चार से vibhajyata ka Niyam number तीन पढ़ेंगे। चार से vibhajyata ka Niyam क्या है? यदि इसके दहाई और इकाई के अंकों से बनी संख्या चार से भाज्य होगी तो वो संख्या चार से भी विभाज्य होगी। जैसा कि आपको 216, 1524 और अठारह दिया गया है। चार से विभाज्य होने वाली संख्या हमेशा से लास्ट का दो अंक सिर्फ देखते हैं, दहाई का और इकाई का। संख्या चाहे कितनी भी बड़ी हो, अगर लास्ट के दो अंक अगर चार से कट रहे होंगे पूरी तरह से तो पूरी संख्या चार से कट जाएगी। जैसे कि सोलह, दो सौ सोलह में सोलह चार से चार बार में कटता है और पंद्रह सौ चौबीस में चौबीस चार से छः बार में कटता है। पाँच से vibhajyata ka Niyam number चार वाले लाइन में दिया गया है। यदि कोई संख्या के इकाई का अंक जीरो हो या पाँच हो तो वो संख्या पाँच से कटती है। ये बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, सबको ये चीज़ें पता रहती हैं। बारी आती है छः से vibhajyata ka Niyam. छः से vibhajyata ka Niyam नियम थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, कंफ्यूजन यहाँ से ही आपका स्टार्ट होगा। छः से vibhajyata ka Niyam ये कहता है कि कोई भी संख्या अगर दो से कट रही हो और तीन से भी कट रही हो पूरी तरह से, तो वो छः से पूरी तरह कट जाएगी। ऐसा नहीं है कि कोई संख्या दो से कट रही हो तो छः से कट जाएगी और तीन से कट रही हो तो छः से कट जाएगी, ऐसा नहीं है। यदि दोनों से कटेंगी, दोनों नियम फॉलो होंगे तभी वो छः से कटेगी। इसका मतलब यदि आपको कोई संख्या जैसा कि 102 दिया गया हो तो आपको दो से कटने का नियम पहले जांच करना है, फिर तीन से कटने का नियम जांच करना है। यहाँ पर देखिए आपको मिला है 102 और 216 और 120। अब 120 को हम लोग तीन से काटने का नियम हम लगाते हैं। इस पे तीन से कटने का नियम क्या था कि अंकिया का कुल योग तीन से कटना चाहिए। तो 120 में एक, दो और जीरो को जोड़ेंगे तो हमारा आंसर होगा तीन, जो कि तीन से कट रहा है। इसका मतलब यह संख्या तीन से कट रही है। अब चेक करेंगे कि ये संख्या दो से कट रही है कि नहीं। अब ये अगर ये संख्या दो से भी कट जाएगी तो हमारा उत्तर कंफर्म हो जाएगा कि ये संख्या छः से कटने लायक हो जाएगी। तो जी दो से कटने का नियम क्या था कि इकाई के अंक पर जीरो हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, तो ये संख्या दो से भी कटेगी। तो दो का नियम भी फॉलो हो रहा है, इसका मतलब 120 कट रहा है हमारा दो और तीन दोनों से, यानी कि छः से कट जाएगा। उसी प्रकार सारी संख्याओं को ज्ञात कर सकते हैं। अब नंबर छः वाली लाइन पर है सात से vibhajyata ka Niyam. ये सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है, एग्जाम में सबसे कम पूछा भी जाता है। यदि संख्या के इकाई के अंकों का दोगुना इकाई का अंक छोड़ने पर बनी संख्या में से घटाने पर सात से भाज्य हो, जैसे कि देखिए तीन सौ तिरालीस से तीन सौ तिरालीस में क्या किया गया है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि चौंतीस से छः घटा दिया गया है। यानी कि क्या किया गया है कि संख्या के इकाई का अंक का दोगुना इकाई का अंक छोड़कर घटा दिया गया है। यानी कि तीन तीन को दोगुना कर दीजिए लास्ट वाले तीन का जो भी दिया हो, और उसके बाद चौंतीस में से उसको घटा दीजिए। हमारा आंसर अट्ठाईस आया है, जो सात से विभाज्य है, अर्थात तीन सौ तिरालीस विभाज्य है। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं आठ के vibhajyata ka Niyam. सात वाला उतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं क्योंकि पूछता नहीं है। आठवां देखिए, सबसे मेन हमारा है, आठवां ही पूछा जाता है सबसे ज़्यादा। आठ सातवां जो आठ से vibhajyata ka Niyam है, यदि सैकड़े दहाई और इकाई से बनी संख्या आठ से भाज्य हो तो संख्या आठ से विभाज्य होती है। अब देखिए इसको समझा रहे हैं कैसे। यहाँ पर संतानवे एक सौ अट्ठाईस है, तो जिस प्रकार चार से vibhajyata के नियम में दो इकाई दहाई और इकाई अंक देखा जाता था, इसमें सैकड़ा दहाई और इकाई देखा जाता है। तो एक सौ अट्ठाईस को भाग देंगे, ना कि संतानवे हज़ार एक सौ अट्ठाईस को भाग देंगे। अब नौ से vibhajyata के नियम याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिस प्रकार तीन का नियम होता है, अगर कोई संख्या के अंकों का योग नौ से विभाज्य होगा तो वो संख्या नौ से विभाज्य होगी। अब दस से vibhajyata ka Niyam याद करने का कोई ज़रूरत नहीं है, अगर इकाई में अंक अगर शून्य है तो दस से विभाज्य होगी, सबको पता हो। अब आता है सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला नंबर दस, ग्यारह से vibhajyata ka Niyam. ग्यारह से vibhajyata ka Niyam ये है कि अल्टरनेट अंकों का सम करते हैं और उसको घटाते हैं एक दूसरे से, और तब देखते हैं अगर वो ग्यारह के गुणज हो या फिर जीरो हो तब वो ग्यारह से पूरी तरह कट जाता है। जैसा कि आपको एक तीन छः एक जीरो पाँच और दो दिया गया है। अब इसको हम लोग चेक करेंगे कि ये कट रहा है कि नहीं कट रहा है। जूम करिए इसको। अब देखिए जूम करने में एक दो तीन चार पाँच छः सात अंक दिया गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको एक एक लेंगे और फिर एक स्थान छोड़ के छः जोड़ देंगे, छः एक सात, फिर सात में एक छोड़ देंगे, जीरो जोड़ेंगे सात, फिर पाँच छोड़ देंगे, दो जोड़ेंगे, नौ हो जाएगा, एक नौ लिख लेंगे। फिर हम एक, फिर हम यहाँ पे तीन लेंगे और तीन एक चार और चार में पाँच जोड़ेंगे नौ, तो नौ और नौ घट के जीरो हो गया। इसका मतलब सम स्थान और विषम स्थान के अंकों का योग, योग और उसका माइनस किए हैं तो सम और विषम का तो जीरो हो गया है। इसका मतलब ये संख्या ग्यारह से कट जाएगा। अब बताइए आपको कैसा लगा वीडियो, कमेंट करके बताएं। चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसका स्क्रीनशॉट लेना ना भूलें। बोनस में आपको ये बता दे रहे हैं, अगर कोई भी संख्या छः बार रिपीट होती है तो वो कई ऐसे ऐसे अंक हैं जिससे कटती है, जैसे सैंतीस से और एक हज़ार एक से हमेशा कटती है और भी चीज़ों से कटती है। उसको जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो देखें प्लेलिस्ट में जाकर। धन्यवाद।